नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Divya gharelu upchar यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आप सभी के बीच लेकर आया हूं bhui aanwala. मैं आज इसी से होने वाले फायदों के बारे में आप सभी को बताऊंगा। दोस्तों, यह bhui aanwala अपने आप बरसात के मौसम में उग आता है। इसके इतने चमत्कारी गुण यानी आयुर्वेदिक फायदे हैं कि आप भी जानकर चौंक जाओगे। यह ज़्यादातर आपको खेत खलिहान, बाग बगीचे, खाली जगह इत्यादि स्थानों पर देखने को मिल जाएगा। इसके पत्ते आप देख ही रहे हैं कि छोटे-छोटे आकार के होते हैं तथा इसी पत्ते के नीचे गोल-गोल फल लगते हैं तथा यह bhui aanwala हमारे शरीर में होने वाले कई बीमारियों से बचाने में काफ़ी मदद करते हैं, जैसे कि खांसी की समस्या हो, भूख नहीं लगती हो, बुखार की समस्या हो, दांत खाज खुजली की समस्या हो, इसके अलावा कई रोगों में यह काम आता है। तो चलिए आगे बारी-बारी से जानते हैं दोस्तों इसके बारे में। अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक लाइक कर दीजिए और अच्छा लगे तो कमेंट कर दीजिए, क्योंकि मैं डेली हेल्थ से जुड़ी जानकारियां लेकर आते रहता हूं। दोस्तों, अगर आपको पुरानी से पुरानी खांसी की समस्या है या कुकुर खांसी की समस्या है या आप खांसते खांसते हमेशा परेशान रहते हैं तो आप क्या करें कि इस bhui aanwala के पत्तियों को पीसकर इसका काढ़ा बना लें और उस काढ़े को डेली सुबह शाम सेवन करें। इससे आपका खांसी बिल्कुल रूप से दूर हो जाएगा। इसके अलावा आपको भूख नहीं लगती है, पेट भरा भरा सा रहता है, कुछ खाने को जी नहीं करता है, तो आप क्या करें कि इस bhui aanwala के पत्तियों को तोड़कर नागरमोथा के कंद के साथ पीसकर इसका काढ़ा बना लें और उस काढ़े को सुबह शाम खाली पेट सेवन करें। यह प्रक्रिया आप मात्र तीन से चार दिन तक करते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा भूख लगना स्टार्ट हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपको बार-बार बुखार लगती है, शरीर में तपन रहती है, सर भारी भारी सा रहता है, तो आप इस bhui aanwala के पत्तियों को पीसकर इसका रस निकालकर गर्म करके रोजाना दिन में तीन टाइम सेवन करने से बुखार बिल्कुल रूप से उतर जाता है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके शरीर में कहीं भी दाद, खाज, खुजली की समस्या हो गई है और आप कितना ही दवा का इस्तेमाल करने के बाद आपका दांत, खाज, खुजली ठीक नहीं होता है, तो आप क्या करें कि इस bhui aanwala के पत्तियों को बारीक पीस लें और उसका लेप अपने दांत खाज खुजली पर लगाएं। मात्र इसका प्रयोग एक हफ्ते तक करने से दांत खाज खुजली का नामो निशान मिट जाता है। इसके अलावा दोस्तों इस bhui aanwala के और बहुत सारे फायदे हैं, लेकिन आज के वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जानकारी को लेकर। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।